बेहद खतरनाक बीमारी से जूझ रही है बाहुबली की हीरोइन Anushka Shetty. अटैक पड़ते ही भरी महफिल में भी करने लगते हैं ये तमाशा, हो जाती है बड़ी बेइज्जती। एक ऐसी बीमारी का शिकार हुई Anushka Shetty की जानने वालों के उड़ जाते हैं होश। आप भी हो जाएंगे हैरान, जाने किसे हो सकती है ये खतरनाक बीमारी। दोस्तों, डॉक्टर्स ने कहा है कि इस बीमारी का इलाज नहीं है संभव, बस इन सावधानियों से बचा सकते हैं अपनी जान। वीडियो में समझे पूरी बात। आपने सुना होगा कि हंसना स्वास्थ्य के लिए लाभदायक होता है, पर क्या हो कि आप 10 लोगों के बीच में खड़े हों और आपको हंसी का अटैक पड़े, यानी आप हंसना शुरू करें और फिर अगले 20 मिनटों तक आप चाहकर भी अपनी हंसी ना रोक पाएं, तो क्या ये आपके लिए लाभदायक होगा? जी हाँ, बिल्कुल सही कहा आपने। ऐसा करना आपकी भरी महफिल में बेइज्जती करा सकता है, लेकिन आपको बता दें कि ये सामान्य नहीं है। ऐसा होना एक गंभीर बीमारी का लक्षण है जिसका शिकार हो चुकी है बाहुबली की हीरोइन Anushka Shetty. तो इससे पहले कि आज के इस इंटरेस्टिंग वीडियो की शुरुआत करें, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि फटाफट से वीडियो को शेयर कर दें ताकि ये महत्वपूर्ण जानकारी आपके अपनों तक भी पहुंच सके। और हाँ, वीडियो को लाइक और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। बता दें कि साउथ स्टार की जब भी बात आती है तो Anushka Shetty एक बड़ा नाम है। बाहुबली से लोगों के दिलों में राज करने वाली Anushka Shetty एक अजीब बीमारी से परेशान है। सुनकर थोड़ा अजीब जरूर लग सकता है, लेकिन हंसना भी एक बीमारी हो सकती है। दरअसल हंसना सेहत के लिए अच्छा माना जाता है, लेकिन हंसने पर आपकी हंसी रुके नहीं तो ये एक बीमारी हो सकती है। Anushka Shetty ने एक पुराने वीडियो में खुद इसका खुलासा किया है। उनकी ये बीमारी हंसने से जुड़ी है। उन्होंने बताया कि वो एक बार हंसना शुरू करती हैं तो उसे रोक नहीं पाती हैं। अपने इंटरव्यू में उन्होंने बताया कि मुझे हंसने की बीमारी है। मैं एक बार हंसना शुरू कर दूं तो 15 से 20 मिनट तक खुद को रोक नहीं पाती हूं। शूटिंग के दौरान इसमें काफी दिक्कतें होती हैं। कई बार तो इसकी वजह से शूटिंग भी रोकनी पड़ती है। आइए जानते हैं क्या है ये बीमारी और कैसे करें इसका इलाज। एक्सपर्ट्स का कहना है कि हंसने की बीमारी को मानसिक समस्या समझा जाता है। इसके लक्षण इमोशनल और ब्रेन डिसफंक्शन से जुड़े होते हैं, इसलिए इसे न्यूरोसाइकेट्रिक बीमारी माना जाता है। एक्सपर्ट्स के मुताबिक हंसने की इस बीमारी का नाम स्यूडो बुलबार इफेक्ट है। इस बीमारी में अचानक से हंसना या रोना, देर देर तक हंसी ना रुकना शामिल है। एक्सपर्ट्स के अनुसार ऐसा होने पर गहरी और धीमी सांस लेने और अपने दिमाग को किसी दूसरे टॉपिक पर लगाने से मदद मिल सकती है। कंधे, गर्दन और चेस्ट के आसपास की मसल्स को आराम देना भी मददगार हो सकता है। तो दोस्तों, क्या आप भी Anushka Shetty के बड़े वाले फैंस हैं? आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। अभी के लिए फिलहाल इतना ही।